कौनसे स्टोक में इन्वेस्टर ने ज्यादा कमाया 1-1-2014 को स्टोक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टोक प्राइस थी 23-March 2020 को जब Nifty lowest point पे था तब स्टोक प्राइस थी और करंट प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए दोनों स्टोक में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करंट वेल्यू है यही फिगर्स चार्ट में देखते हैं यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टॉक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनर है एक मिनिट के लिए हम ये भी सोचना चाहिए कि दोनों स्टॉक्स ने जैसा रिटन पिछले साथ सालों में दिया है वैसा ही अगर अगले साथ सालों तक रिटन दे तो उनकी वेल्यू कहां पहुंचेगी Thank you